Good morning everyone, we are going to start our news analysis. आज th November है और Current Affairs के न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले छठ महापर्व की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ। अ, अभी आज के समय में पहले तो सिर्फ बिहार और झारखंड में छठ पर्व मनाया जाता था। आज के समय भारत के मुझे लगता है हर एक कोने में जहाँ पर भी बिहार और झारखंड के लोग हैं वो छठ पूजा मनाते हैं और इवन भारत में नहीं बल्कि विश्व के कई ऐसे देशों में भी छठ पर्व मनाया जाता है। तो काफ़ी आप लोग बिज़ी होंगे, लेकिन समय निकाल करके रिकॉर्डिंग्स को ज़रूर देख लेना है क्योंकि पढ़ाई भी उतना ही ज़रूरी है हमारे लिए, राइट। आज हम लोग पहला न्यूज़ डिस्कस करेंगे प्लास्टिक पोल्यूशन को एलिमिनेट करने पर। OECD है, Organisation for Economic Cooperation and Development. OECD के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज़ किया गया है जिसका टाइटल है टुवर्ड्स एलिमिनेटिंग प्लास्टिक पोल्यूशन। 2040 तक का टारगेट लिया गया है और इसमें intergovernmental negotiating committee on plastic pollution बनाई गई है। ये जो कमेटी है इसकी मीटिंग 2023 नवंबर में केन्या नैरोबी में होने वाली है, ठीक है। और इसी दौरान किस तरह से प्लास्टिक पोल्यूशन को ख़त्म किया जाएगा 2040, यानी कि मान के चलिए आज से 17 साल बाद आप पूरी तरह से प्लास्टिक से होने वाले प्रदूषण को ख़त्म कर पाएंगे, इसके लिए यहाँ पर बातचीत की जाएगी। आज का जो समय है, अगर हम करंट सिचुएशन को देखते हैं, वर्तमान स्थिति को देखते हैं, तो प्लास्टिक से होने वाले नुकसान बहुत ज़्यादा हैं। वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो 21 मिलियन टन, 21 मिलियन टन प्लास्टिक जो है वो एनवायरनमेंट में अभी जा चुका है। 21 मिलियन टन एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है <clears throat> और माइक्रो प्लास्टिक की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। माइक्रो प्लास्टिक क्या होता है, एक तो होता है बड़ा बड़ा प्लास्टिक जैसे बड़े बड़े पॉलीथीन्स वगैरह, तो उसको आप ट्रीट कर सकते हैं, उसको जा कर के और ख़त्म किया जा सकता है, उसका जो प्रभाव है वो, अ, पर्यावरण में ना पड़े इसके लिए कोशिश की जा सकती है। लेकिन जो माइक्रो प्लास्टिक होते हैं, मतलब इतने छोटे सूक्ष्म प्लास्टिक जिससे कि, अ, जिसका कि पता नहीं चल पाता है, तो वहाँ पर फिर दिक्कत आती है। एंड, uh, वो उसकी जो संख्या है वो लगातार बढ़ रही है। So this would mean approximately 30 million ton of plastic leaking into the environment. तो एनवायरनमेंट में जो <clears throat> micro plastics है उसकी संख्या काफ़ी बढ़ रही है और इसमें एक्वेटिक एनवायरनमेंट भी शामिल है। मतलब क्या होता है, जैसे जो प्लास्टिक्स वगैरह होते हैं, अ, हर एक फॉर्म में, चाहे वो मेडिकल में इस्तेमाल हो रहा हो, वो घरेलू यूज़ में इस्तेमाल हो रहा हो, फैक्ट्री में इस्तेमाल हो रहा हो, तो वो जो प्लास्टिक होते हैं वो जाके समंदर में मिल जाते हैं, समंदर की गहराई में जाके दब जाते हैं। तो इससे जो एक्वेटिक एनवायरनमेंट है, जो जलीय वातावरण है, पर्यावरण है, वो भी अफेक्ट हो रहा है। इसीलिए इसको ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है। प्लास्टिक के पोल्यूशन को ख़त्म करना बेहद ज़रूरी है पूरे ह्यूमन बीइंग के लिए। ठीक है, अगला न्यूज़ हम डिस्कस कर रहे हैं इंडिया ओपेक एनर्जी डायलॉग के बारे में। इंडिया और ओपेक की एक मीटिंग हुई, हाई लेवल मीटिंग थी। ओपेक क्या है? Organisation of the petroleum exporting country. OPEC एक आप समझिए संगठन है, एक ऐसा संगठन है जिसमें कि ऐसे देश शामिल हैं जो पेट्रोलियम का उत्पादन करते हैं, पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करते हैं। तो भारत उनके साथ मीटिंग क्यों कर रहा है? क्योंकि भारत में भी पेट्रोलियम की बहुत ज़रूरत है, ऑयल की बहुत ज़रूरत है। तो इस मीटिंग में ऑयल और एनर्जी मार्केट से संबंधित चीज़ों को, हर एक अलग-अलग एस्पेक्ट्स को डिस्कस किया गया। ठीक है, इस डायलॉग में अफोर्डेबिलिटी, अवेलेबिलिटी, इंश्योरिंग और सस्टेनेबिलिटी पर फोकस किया गया कि कैसे आप, मान लीजिए भारत देश है तो यहाँ पे जो भी ऊर्जा और तेल की खपत है उसको लेकर के उपलब्धता को बनाया जाए, सामर्थ्य इकट्ठा किया जाए, मतलब बहुत ज़्यादा प्राइस इंक्रीज़ ना हो, अफोर्डेबल रहे। वही अगर आपके यहाँ पे पेट्रोल डेढ़ सौ रुपये लीटर भी हो जाए तो क्या होगा, अचानक से अफरा तफरी मच जाएगी। तो किस तरह से जो ऊर्जा और तेल का कीमत है वो भी सही रहे, इसके लिए एक कोऑपरेशन करने की कोशिश कर रही है भारत सरकार। किन देशों के साथ? ओपेक कंट्रीज़ के साथ। ओपेक क्या है? ओपेक एक संगठन है जिसका सेक्रेटेरिएट वियना ऑस्ट्रिया में है और इसमें ऐसे देश शामिल हैं जो कि उत्पा-, तेल उत्पादन करते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में अगर और थोड़ा सा बैकग्राउंड जानना है, जैसे क्वेश्चन में आता है कि बगदाद कॉन्फ्रेंस से कौन सा संगठन बनाया गया, तो ओपेक जो संगठन है एक परमानेंट संगठन है, अस्थायी संगठन है, अंतर सरकारी है, इंटर गवर्नमेंटल है, इसमें एक सर-, सरकार नहीं बल्कि कई सरकार शामिल हैं। 1960 में बगदाद कॉन्फ्रेंस के बाद इसको बनाया गया था। ठीक है ना, तो इसमें Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Venezuela, 1960 में ये सारे लोगों ने मिलकर के, इन देशों ने मिलकर के ओपेक का निर्माण किया था। हेडक्वार्टर मैंने भी बताया वियना ऑस्ट्रिया में है। उद्देश्य काफ़ी क्लियर है, पेट्रोलियम से जुड़ी हुई सारी नीतियों को बनाना, सामंजस्य बनाए रखना। अब मान लीजिए ऐसा ना हो कि इराक, बाकी देश जो हैं वो डेढ़ सौ दो सौ रुपये लीटर बेच रहे हैं और कोई इराक या ईरान कोई दूसरी कंट्री है जो कि सत्तर रुपये लीटर बेचने लग जाए, तो क्या होगा, आपस में सामंजस्य नहीं रहने की वजह से पूरी मार्केट तबाह हो सकती है। तो इसीलिए इसको बनाए रखने के लिए इस संगठन को बनाया गया। मेंबर्स में कई सारे हैं, अल्जीरिया, अंगोला, कोंगो, गैबॉन, ये सारे इसके मेंबर देश हैं, सदस्य देश हैं।
अब ओपेक प्लस भी आया, ओपेक आया, उसके बाद ओपेक प्लस आया। ओपेक प्लस में क्या नया हुआ होगा? तो कुछ नए देशों को जोड़ दिया गया होगा। ओपेक में जितने देश थे उसके अलावा ओपेक प्लस में तेरह और मेंबर्स को जोड़ दिया गया। Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, इन देशों को ओपेक प्लस में ऐड कर दिया गया। तो आपसे सवाल बन सकता है, ओपेक प्लस में आने वाले देशों का नाम आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ओपेक प्लस में जितने देश हैं वो टोटल फोर्टी परसेंट जो पूरे वर्ल्ड का क्रूड ऑयल है उसका उत्पादन करते हैं। मतलब पूरे वर्ल्ड में जितने कच्चा तेल क्रूड ऑयल का उत्पादन होता है, चालीस प्रतिशत उत्पादन ओपेक प्लस में जो देश आते हैं वो करते हैं, ठीक है। I hope समझ आ गया होगा, इतना कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं था। अगला न्यूज़ है श्रेयस, श्रेयस स्कीम ओबीसी और अदर्स के लिए लाया गया है श्रेयस स्कीम। फुल फॉर्म क्या है? Scholarship for higher education for young achievers scheme, Shreyas. Shreyas का ये फुल फॉर्म है। नाम से समझ में आ रहा है, उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए जो छात्रवृत्ति मिलती है अन्य पिछड़ा वर्ग के बच्चों को, ओबीसीज को और ईबीसीज को, उसके लिए ये स्कीम लाया गया दो हज़ार इक्कीस से बाईस और फिर पच्चीस से छब्बीस के दौरान इसको लागू किया गया है, ठीक है। क्या है ये श्रेयस स्कीम? उच्च शिक्षा पाने के लिए स्कॉलरशिप, छात्रवृत्ति के लिए एक स्कीम है, ठीक है। इसको सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट जो मिनिस्ट्री है, यानी कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है। I hope समझ आ गया है। जैसे आप पढ़ने के लिए कहीं बाहर पढ़ने जाना है, उच्च शिक्षा प्राप्त करनी है, आपको लोन चाहिए, ऋण ब्याज चाहिए, तो ये सब के लिए इस स्कीम को लाया गया है। अब आप लोग एक क्वेश्चन है एजुकेशन के ऊपर ही है, पूछा गया है दो हज़ार बारह में, इसका अगर आंसर करेंगे कमेंट बॉक्स में तो मुझे अच्छा लगेगा। क्वेश्चन है, which of the following provisions of the constitution does India have a bearing on education? संविधान के निम्नलिखित में से किस प्रावधान का भारत की शिक्षा पर प्रभाव पड़ता है? पांच ऑप्शंस दिए गए हैं, सातवीं अनुसूची, छठी अनुसूची, पांचवीं अनुसूची और <clears throat> rural urban local bodies, DPSP. तो कौन कौन सा जो एजुकेशन से संबंधित है? अगर आपने पढ़ा है, पॉलिटी पढ़ा है तो आपको पता होगा, फंडामेंटल राइट्स पढ़े हैं तो पता होगा, डीपीएसपी पढ़ा है तो पता होगा। सिंपल सा आंसर है इसका क्या होगा? आंसर डी। सारे ही ऑप्शन जो यहाँ पे लिखे गए हैं सब एजुकेशन से संबंधित है, ठीक है। <clears throat> अगला न्यूज़ है world wide governance indicator. World wide governance indicator क्या है? चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र जो हैं भारत के, उन्होंने अभी बात पर गौर किया, जोर दिया कि वर्ल्ड गवर्नेंस इंडेक्स जो है उसका और ट्रांसपेरेंट होना ज़रूरी है। किसकी बात है ये? चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र जो है भारत के, वो कह रहे हैं कि जो वर्ल्ड गवर्नेंस इंडेक्स निकाला जाता है, जिसमें हर देश के गवर्नेंस पर फोकस किया जाता है, कहाँ पर कैसा गवर्नेंस चल रहा है, उसको और पारदर्शी होने की ज़रूरत है। मतलब इनडायरेक्टली क्या कहा जा रहा है कि उसमें पारदर्शिता की कमी है, ठीक है ना। तो जो इंडेक्स में रे-, रेटिंग्स निकाले जाते हैं वो सही नहीं लग रहे हैं, तो वो यहाँ पे चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र ने ऐसा कहा है। तो ये कौन निकालता है? जो वर्ल्ड, उम, गवर्नेंस इंडेक्स है, इसको रिलीज़ करते हैं वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक के द्वारा निकाला जाता है, ठीक है। और इसमें सभी जगह के गवर्नेंस की रेटिंग्स होती हैं और इसमें छः डायमेंशंस अलग-अलग लिए गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला न्यूज़ है बर्तन बैंक। क्या है ये बर्तन बैंक? तो ओडिशा में नुआपाड़ा डिस्ट्रिक्ट है ओडिशा में, वहाँ पर एक ऐसा बैंक इंट्रोड्यूस किया गया है ताकि प्लास्टिक वेस्ट को कम किया जा सके, ठीक है। बर्तन बैंक बनाया गया कहाँ पर? ओडिशा के नुआपाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। ये वहीं के लोगों की एक पहल है और इसमें जो स्टील के बर्तन होते हैं, जो यूटेंसिल्स होते हैं स्टील के, उनको यहाँ पे रखा जाता है, या फिर सिंगल यूज़ जो प्लास्टिक का होता है उसको आप यहाँ पे गैदर कर सकते हैं। तो ये है बर्तन बैंक। आपको याद क्या रखना है, ओडिशा में इस तरीके का एक पहल लॉन्च किया गया है। उद्देश्य क्या है? प्लास्टिक वेस्ट को कम करने का, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। Thank you so much. हाँ, सभी लोग सेलिब्रेट करिए छठ पूजा को और मिलते हैं कल बाकी के न्यूज़ के साथ। Thank you, thanks a lot.